कुछ ही समय में दिवाली और छट पूजा का त्याहार मनाया जाएगा। इस दौरान लगभग लोग अपने घर जाने की प्लानिंग करते हैं, जो कामकाज के सिलसिले में अपने परिवार से दूर रहते हैं। पैसे में अगर आपको भी ट्रैवल करना है, तो सबसे बड़ी परिशानी होती है कमफर्म टिकट का न मिलना। अक्सर रेलवे में ट्रैवल करने वाले लोगों को कमफर्म सीट नहीं मिलती और इस समय यात्रियों की बढ़ती संख्या इस प्रॉबलम को और ज्यादा बड़ा बना देती है। ऐसे में अगर आप मध्य प्रदेश ट्रैवल करने वाले हैं, तो ये वीडियो आपके लिए हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ स्पेशल ट्रेनों के बारे में जानकारी देंगे, जिससे यात्रियों को सुविधा मिलेगी। क्योहारों के सीजन को ध्यान में रखते हुए, रेलवे ने कई स्पेशल ट्रेनों का परिचालन करने का एलान किया है। ये ट्रेने प्रयागराज, कानपुर, आरा में भी ठहरेगी। ये फैसला यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए लिया गया है। तो चलिए पूरी जानकारी के लिए शुरू करते हैं आज की ये खास वीडियो। सबसे पहली ट्रेन है वंदे भारत स्पेशल एक्स्प्रेस। ये ट्रेन नई दिल्ली से पटना जाएगी। ट्रेन का नंबर है 02252। ये ट्रेन 30 अक्टूबर, 1 नवंबर, 3 नवंबर और 6 नवंबर को दिल्ली से रवाना होगी। इसका समय सुभा 8 बचकर 25 मिनट पर है। ये ट्रेन दोपहर, 1 बचकर 2 मिनट पर कानपूर सेंट्रल, 3 बचकर 5 मिनट पर प्रयागराज, 4 बचकर 50 मिनट पर पंडित दीनदयाल उपाध्याई जंक्षन, 6 बचकर 15 मिनट पर बकसर और, 7 बचकर 8 मिनट पर आरा रुकेगी। इसके बाद ये ट्रेन रात 8 बजे पटना जंक्षन पहुचेगी। दूसरी ट्रेन है वंदे भारत स्पेशल एक्स्प्रेस पटना से नई दिल्ली। वापसी की यात्रा में गाडी संख्या 02251, पटनाने दिल्ली वंदे भारत स्पेशल ट्रेन, 31 अक्टूबर, 2 नवंबर, 4 नवंबर और 7 नवंबर को सुबह 7 बचकर 30 मिनट पर पटना से रवाना होगी। ये ट्रेन 8 बचकर 5 मिनट पर आरा, 8 बचकर 45 मिनट पर बकसर, 10 बचकर 20 मिनट पर पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्षन, 12 बचकर 10 मिनट पर प्रयागराच, 2 बचकर 18 मिनट पर कानकूर सेंट्रल पहुँचेगी। इसके बाद शाम 7 बजे नई दिल्ली पहुँचेगी। इसके अलावा नई दिल्ली से पटना बरौनी और जैनगर के लिए भी एक-एक जोडी स्पेशल ट्रेने चलाई जाएंगी। इन ट्रेनों का परिचालन यात्रियों की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए किया जा रहा है ताकि त्योहारों के समय यात्रा करना आसान हो सके। साथ ही सभी अपने घर पहुँचकर अपने परिवार के साथ त्योहार का मजा ले सके। अगर आप इन ट्रेनों में सफर करने वाले हैं, तो आपको सलाह दी जाती है कि समय से पहले अपनी ट्रेन की टिकट बुक करवाले। साथ ही अगर आप भी स्पेशल ट्रेनों के बारे में ऐसी और भी जानकारी चाहते हैं, तो हमारे चैनल पर बने रहिए। आपको आज की विडियो कैसी लगी? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और देखते रहे लोकल 18.